कई लोग बड़े हंसमुख स्वभाव के होते हैं, बहुत चंचल चपल बातूनी, हमेशा सदा मुस्कुराते रहते हैं, चेहरे पे मुस्कान रहती है। क्यों आखिर ऐसा क्यों है? आइए जानते हैं किस ग्रह की वजह से ऐसा होता है। नमस्कार मित्रों, मैं बी शास्त्री आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हर एक व्यक्ति की कुंडली में चंद्रमा किसी न किसी राशि में अवश्य होता है। मेष से लेकर मीन पर्यंत तक जो बारह राशियां हैं उनमें किसी का मेष राशि का, किसी का मीन राशि का है, तो किसी का सिंह राशि का, किसी का वृश्चिक राशि का, कुछ किसी न किसी राशि का स्वामित्व जरूर होता है। तो प्रायः चंद्रमा को मन की स्थिति का कारक माना गया है, चंद्रमा को माता का कारक भी माना गया है। तो ऐसी कौन सी वजह होती है कि जिसकी वजह से चंद्रमा अच्छा नहीं होता, चंद्रमा खराब होता है, जिससे व्यक्ति की मानसिक स्थिति अच्छी नहीं होती, बीमार ज़्यादा रहता है, परेशान ज़्यादा रहता है, दिक्कतें बहुत आती हैं। तो होता क्या है, जब भी हमारा जो भी हमारा लगन होता है <clears throat> उसमें चंद्रमा की जो पोजीशन होती है, कभी भी अगर चंद्रमा आपकी जन्मपत्री में छः आठ बारह इन तीन भावों में स्थित हो, शनि के साथ स्थित हो, मंगल के साथ स्थित हो, चंद्रमा केतु का योग बन रहा हो, चंद्र मंगल का योग, राहु का योग बन रहा हो, अगर इस तरीके के योग आपकी जन्मपत्रिका में बनते हैं तो व्यक्ति के मानसिक रूप से स्थिति उतनी अच्छी या खास नहीं होती। कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा जिद्दी स्वभाव का, अड़ियल स्वभाव का, या बीमार रहता है, परेशान रहता है, दुखी रहता है, छोटी-छोटी बातों पे नाराज़ हो जाना, गुस्सा आना, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, समस्याएं हैं जो उसके जीवन में आती रहती हैं। वहीं जिसका चंद्रमा काफ़ी अच्छा हो, जैसे कि वृषभ, जिसमें चंद्रमा उच्च राशि के हों, उसकी मानसिक स्थिति भी अच्छी होती है, चपल चंचल होता है, हंसमुख स्वभाव होता है। वहीं उसकी विपरीत अगर चंद्रमा वृश्चिक राशि में आ जाते हैं तो वो नीच राशि के होते हैं, वहाँ भी चंद्रमा की स्थिति अच्छी नहीं मानी जाती है। तो आखिर किस राशि में चंद्रमा अच्छा होता है, किस ग्रह के साथ अच्छा होता है चंद्रमा? मेनतः चंद्रमा बृहस्पति के साथ शुभ माना गया है, शुक्र के साथ भी शुभ माना गया है। बहुत सारी स्थितियों में, चीज़ों में चंद्रमा की अच्छी पोजीशन है, अच्छी नक्षत्र में बैठा हुआ है तो चंद्रमा की बहुत अच्छी स्थिति होती है। जहाँ जहाँ चंद्रमा की पोजीशन खराब होगी वहाँ वहाँ कहीं ना कहीं चंद्रमा मानसिक तौर से परेशान करता ही करता है। जन्म पत्रिका में चंद्रमा अच्छी पोजीशन में नहीं है, अच्छी स्थिति में नहीं है, मानसिक परेशानियां ज़्यादा हैं, दिक्कतें ज़्यादा हैं, समस्याएं ज़्यादा हैं, उनके लिए क्या करना चाहिए? अगर वो प्रत्येक दिन जिस बाल्टी में नहाते हैं या जिस भी चीज़ से वो नहाते हैं उसमें थोड़ा सा दूध अवश्य मिला लें, उससे मानसिक शांति उनको मिलेगी। दूसरा, कामकाज में रुकावटें हैं, व्यवधान है, तो थोड़ा उस पानी में हल्दी मिला लें तो उससे भी काफ़ी उनको लाभ और फायदा पहुंचेगा। निश्चित तौर पर ये उपाय करके देखिए, आपके लिए लाभ जरूर मिलेगा। मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमः शिवाय।